यूपीपीएससी के लिए आप सुन रहे होंगे आजकल न्यूज़ में आ रहा है कि CBI जांच एकदम से एक्टिवेट हो गई है और एक आध लोग को यहाँ पे गिरफ्तार भी कर लिया गया है। एक तो एपीएस वाली 2010 की परीक्षा की जांच हो रही है और एक और आर ओ आर ओ दो हज़ार चौदह वाली परीक्षा की भी जांच होगी, ऐसा कहा जा रहा है। ये बाकी सब तो ठीक है और जो जैसे अभी लेटेस्ट सरकार जो अभी प्रेजेंट वाली है, इन्होंने काफ़ी तेज़ी दिखाई और एग्ज़ाम फटाफट करवाए लेकिन जो ट्रांसपेरेंसी भंग हुई है परीक्षा की, मार्क्स नहीं दिखाए गए, स्केलिंग नहीं हुआ और बहुत सारे इश्यूज़ हैं। 2016 में एकदम नोटिफिकेशन के बाद नेगेटिव कर दिया, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। अभी एकदम से अगर आप देखें तो जो ये सरकार है, पिछले जब चुनाव के टाइम पे CBI का वादा करके आए थे, हालांकि पिछली वाली सरकार ने बहुत गंदगी मचाई थी, ये सब बात बात एकदम साफ है। ये जो गंदगी मचाई हुई है ये पिछली वाली सरकार की ही है, लेकिन बात ये भी है कि ये जो प्रेजेंट वाली सरकार है, इनको ये CBI वाली जांच पिछले चार सालों तक क्यों नहीं याद आई, अभी तक क्यों नहीं रिजल्ट आया? अभी तक CBI अगर मान लीजिए कुछ गलती हुई थी जो भी यूपीपीएससी की पीसीएस परीक्षा या फिर और जो परीक्षाओं में जितनी भी सारी बहुत बड़े बड़े कह रहे थे कि कांड हुए हैं, तो वो अभी तक उसका रिजल्ट क्यों नहीं आया? अभी तक किसी को सज़ा क्यों नहीं दी गई? अभी तक उन जो लोगों ने बेईमानी से सिस्टम में अंदर घुसे हैं उनको निकाल बाहर पे क्यों नहीं फेंका गया, उनको एक्सपोज क्यों नहीं किया गया? ये वाली बात। अब एकदम से जब इलेक्शन आ गए हैं तभी CBI वाली चीज़ क्यों एक्टिवेट करी जा रही है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। सारी सरकारें मिली हुई हैं, सारे लोग पॉलिटिकल पार्टी वाले एक दूसरे का सपोर्ट करते हैं, आपस में हम लोग को लड़वा देते हैं, आप लोग लड़ जाते हो, कुकू कुकू कर देते हो इधर उधर, पॉलिटिकल पार्टी वाले बाद में एक होके मजे लेते रहते हैं। यही सत्य है ज़िंदगी का। यूपी पीसीएस के लिए तैयारी करते रहो, पढ़ो। हालांकि ऐसा नहीं कि फेयर सिलेक्शन होते नहीं, फेयर सिलेक्शन तो होते ही हैं, लेकिन एक थोड़ी बहुत जो बेईमानी अगर हो जाती है, अगर ऐसा है, क्योंकि मीडिया रिपोर्ट के अगर अनुसार माने, और प्लस कई सारी चीज़ें जो आयोग ने भी हैं, कई बार अभी देखिए कई लोग जो है मार्कशीट देखने गए थे और साफ साफ उसमें जो है अपनी पुस्तक वो आंसर शीट देखने गए थे, साफ साफ पता लग गया कि स्केलिंग नहीं की गई है, और सचिव जी कह रहे हैं नहीं की गई है। ये एक चीज़ है। सचिव जी इतने दिन से लगातार, जबकि उनके ऊपर इतने आरोप हैं, उनको क्यों नहीं हटाया गया? ये बड़े सवाल हैं।
किसको पक्ष किया जाए, किसको ना किया जाए, बड़ा कंफ्यूजन है इसमें। सारी जो पुरानी वाली सरकारों ने तो बहुत गंदगी मचाई है, लेकिन नई वाली सरकार ने भी कौन सा स्टूडेंट का ऐसा साथ दिया है? चलो परीक्षा ठीक है, तेजी तेजी करा दी, पैटर्न तो आपने बदल दिया, और वो भी उन लोगों को जो है ऐसा पैटर्न कर दिया कि यूपी वाले लोगों का कोई फ़ायदा ही नहीं है। आप ये बताइए, अभी उत्तराखंड की लोअर पीसेस की वैकेंसी आई, देखिए ज़रा उसमें साफ साफ उसमें उत्तराखंड वालों को फेवरेट मतलब को फेवर दिया गया है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि भैया ये रीजनलिज्म वाली भावना डेवलप की जाए यूपी पीसेस में सिर्फ यूपी वाले, बिल्कुल अधिकार होना चाहिए बाकी स्टेट के लोगों का, लेकिन यहाँ पे ये भी शर्त होनी चाहिए कि बाकी स्टेट भी हमारे लोगों के साथ यही करें। तो जो स्टेट अगर यूपी के छात्रों को रोकता है कोई भी अपने एग्ज़ाम में, तो हमें भी, आपको क्या लगता है कि मतलब यूपी में वैसे ही इतनी जनसंख्या है, बाईस तेईस करोड़ लोग हैं, इतने बेरोजगारी है, इतनी सारी चीज़ों में अभी तक जो है, तो पहले अगर आपके घर में मान लीजिए जो है लोग भूखे हैं, तो पहले आप अपने घर में लोगों को खाने को देंगे कि सबको देंगे? ये वाली चीज़ है, ठीक, ये एक चीज़ है। उन स्टेट के साथ जो लोगों ने यूपी के छात्रों को किसी भी तरह से अपने एग्ज़ाम में पार्शियलिटी की है, एटलीस्ट उनके साथ तो ऐसा होना चाहिए। कुछ लोग मेरे बात से शायद सहमत ना हो, मैं मानता हूँ बिल्कुल आपका जो है अधिकार है कि मुझसे असहमत होना, लेकिन बात तो लॉजिकल है, ये ये वाली चीज़ है। और दूसरी चीज़ ये कि ये जो CBI वाली है, जैसे जो प्रेजेंट सरकार अगर इतनी ही पाक साफ है, तो ये स्केलिंग और इन सब में क्यों जो है छात्रों के खिलाफ लड़ रहे हैं, जब सिद्ध हो गया है। अरे तो 2018, 19, 20 में नहीं हुई है ये तो लगातार छात्रों ने केस भी किया और उत्तर पुस्तिकाएं भी जो है आप देखिए हैं, सब लोग देखिए हैं, सब चीज़ें तो साफ हैं ही। मार्कशीट नहीं दिखा रहे हैं, बताइए क्यों मार्कशीट नहीं दिखा रहे हैं, प्री का कट ऑफ नहीं बता रहे हैं, ट्रांसपेरेंसी करिए ना फिर पूरी। और CBI ईबीआई इलेक्शन के टाइम पे एक्टिवेट करना ये ठीक बात नहीं है, जानते हैं लोग, सब सब समझते हैं। आपको लगता होगा कि इस टाइम एकदम से पकड़वा दो तो लोग समझेंगे नहीं, जानते हैं सब। ऐसा कोई आप भी सगे नहीं हो हमारे, ये वाली बात है। और अगर सही भावना थी तो अब तक CBI का रिजल्ट आना चाहिए था। उन सारे बेईमान जो लोग घुसे हैं सिस्टम में, उनको जो है भगाना चाहिए था, उनके खिलाफ कोई बड़ा पनिशमेंट होना चाहिए था, एग्जाम्पल सेट करने चाहिए थे, ऐसा कुछ करना चाहिए था। कुछ नहीं हुआ। CBI बीच में सो गई थी चार साल के लिए। देखिए, किसी भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन को जो है वैसा बदनाम करना ये उद्देश्य नहीं है, लेकिन एक बात है, क्या CBI जब जांच होती है तो स्टार्ट होती है तो क्या उसकी कोई टाइम पीरियड नहीं होनी चाहिए कि भैया उसकी रिपोर्ट दो, कौन दोषी है उसका प्रूफ दो और जनता के सामने रखो। ये क्या बात होती है कि आप पिछले इलेक्शन में आपने CBI का वादा करके आए, थोड़े दिन चला, फिर आपने बीच में बंद कर दिया, फिर एकदम से जैसे नया इलेक्शन आने वाला हुआ फिर चालू कर दिया। पब्लिक सब जानती है, इनको भी जानती है जो अभी वाले हैं, इनसे पहले वाले जो इनसे भी ज़्यादा गंदगी मचा के गए थे उनको भी जानती है। लेकिन अब समस्या यही है कि किसको जो है हम लोग सपोर्ट करेंगे। मेरी बात को अन्यथा मत लीजिएगा, कोई भी बात जो भी इसमें बोली गई सारे मेरे पर्सनल जो है ओपिनियन है। आप चाहें तो इसको मान सकते हैं, नहीं चाहें तो ना मान सकते हैं। इसको कोई कोर्ट वोर्ट का आधार मत बनाइएगा। ऑल the best है, जय हिंद।